Hello future officers, my name is Hitendra Chaudhary and I welcome to all of you to itube classes. दोस्तों आज है October 24, संडे का दिन है और हम लोग करने वाले हैं the Indian Express के newspaper की एनालिसिस। संडे का दिन है तो इसलिए आज का newspaper भी थोड़ा सा हटके होने वाला है, क्योंकि संडे को एक्सप्लेन्ड सेक्शन नहीं आता है जो हमारा सबसे फेवरेट सेक्शन है। एक्चुअली Indian Express में एक्सप्लेन्ड सेक्शन ही सबसे बढ़िया सेक्शन होता है, बात की तो इसमें मोस्टली पॉलिटिकल न्यूज़ ही पूछी जाती है। खैर तो आज हम लोग उसको करने वाले हैं, लेकिन हमेशा की तरह आगे बढ़ने से पहले देख लेते हैं कि पिछली बार हम लोगों ने आपसे जो एमसीक्यू पूछा था वो था किसके बारे में। देखिए UPSC 2021 का, अ, क्वेश्चन पूछा गया था ये प्रीलिम्स में। कहता है we adopted our parliamentary democracy based on the British model, but how does our model differ from the British model. इसमें कोई डाउट नहीं है कि हमारा जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है उसको ब्रिटेन से हम लोगों ने अडेप्ट किया था, लेकिन फिर भी उसमें थोड़े से चेंजेस होते हैं। आप सभी को पहले से पता है कि ब्रिटेन के अंदर रिटन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है जैसा कि इंडिया में है। इंडिया का जो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है वो दुनिया का सबसे बड़ा, सबसे लेंदी और सबसे कॉम्प्लेक्स कॉन्स्टिट्यूशन है, क्योंकि भैया हमारी सोसाइटी इतनी कॉम्प्लेक्स है तो कॉन्स्टिट्यूशन तो होगा ही। खैर हमारे बीच में थोड़े से चेंजेस हैं। हमारे जी कहता है पहले ऑप्शन में as regards legislation the British parliament is supreme और the sovereign, but the in India the power of the parliament is to legislate is limited. देखिए इंडिया में जुडिशियल रिव्यू का कॉन्सेप्ट होता है जिसकी वजह से पार्लियामेंट की जो लेजिस्लेशन की पावर होती है वो लिमिटेड हो जाती है, क्योंकि बहुत सारे केस में सुप्रीम कोर्ट उस लॉज को नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर सकता है, लेकिन ब्रिटेन के अंदर ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल भी नहीं है। इसका मतलब पहली स्टेटमेंट एब्सोल्युटली ट्रू है। दूसरे में कहता है in India matters related to the constitutionality of the amendment of the act और the parliament are referred to the constitutional bench by the Supreme Court. अब ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच क्या होता है? देखिए हमारे सुप्रीम कोर्ट में ना कई तरह की बेंच होती है, किसमें दो जज होते हैं, किसी में तीन जज होते हैं, किसी में एक जज भी हो सकता है। अब बात यह है कि अगर किसी लॉ को जो पार्लियामेंट ने पास किया है उसकी कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी आपने चेक करनी है, उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनाई जाती है और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में पांच जज या पांच से ज्यादा जज होते हैं, ये आपको याद रखना है, उसे कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच। हमारे सुप्रीम कोर्ट, हमारे आर्टिकल उसमें कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आर्टिकल 143 एंड 145(3 के अंदर में यह प्रोविजन दिया हुआ है कि इस तरह के जो मुद्दे होंगे वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के पास ही जाएंगे, जिसमें पांच या पांच से ज्यादा जज होते हैं। जैसे केशवानंदा भारती केस था जिसमें बेसिक स्ट्रक्चर वाला था, राइट टू प्राइवेसी वाला था, राइट। इस तरह के जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, बड़ी बेंच होती है, पांच जज होते हैं, सात जज होते हैं, नौ जज होते हैं, उस तरह पे जाती है। तो आपकी सेकंड स्टेटमेंट भी यहाँ पे एब्सोल्युटली ट्रू हो जाती है। तो आपका आंसर हो जाता है सी, बोथ वन एंड टू। खैर आगे बढ़ते हैं। आज का क्वेश्चन, आज का क्वेश्चन जो है वो आपका इकोनॉमी सेक्शन से रिलेटेड है, बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड है। कहता है in India the central bank's function as to lender of the last resort usually refers to which of the following. Lender of the last resort का मतलब ये होता है कि जब बैंक्स के पास या सरकार के पास जब सारे रास्ते बंद हो जाते हैं पैसे का अरेंजमेंट करने के लिए, तब आरबीआई ही उनके लिए एक रास्ता खोलता है, जिसे कहते हैं lender of the last resort. कहता है lending to trade and the industry bodies when they fail to borrow from the sources.
ठीक है, जैसे रिलायंस अंबानी वगैरह हो गए, क्या वो सुप्रीम, अ, आरबीआई के पास जाते हैं? एक तो क्वेश्चन ये है, पहला कहता है। दूसरा ऑप्शन कहता है providing liquidity to the banks having a temporary crisis, very good. आगे कहता है lending to the governments to finance budgetary deficit. तो ये तीन ऑप्शन आपके सामने हैं, इकोनॉमी के सेक्शन से हैं, पहले भी हम इसको कई बार डिस्कस कर चुके हैं, जैसे जैसे हमारे पास आर्टिकल आते रहे हैं, तो आई होप आप इसका आंसर भी दोगे। ऑप्शन आपके सामने है 1 and 2, 2 only, 2 and 3 and 3 only. Comment section में फटाफट इसका आंसर दे दीजिए। एक्सप्लेन सेक्शन, हम कल जो एनालिसिस कराऊंगा वहां पे आपको इसकी एक्सप्लेनेशन मैं प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है जी। चलिए, उसके अलावा कुछ बच्चे थे जिन्होंने पूछा sir sir cost push inflation क्या होती है। देखिए कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन का मतलब ये होता है कि जो, अ, जैसे मान लो आप कोई भी सामान बनाते हो, मान लो आपने कोई लेदर शूज़ बनाया, अब लेदर शूज़ बनाने में आपको बहुत सारी इनपुट कॉस्ट लगती है, उसके अंदर लेदर लगता है, रॉ मटेरियल लगता है, लेबर लगता है, लैंड लगता है, कैपिटल लगती है। तो जब उनका प्राइस इंक्रीज हो जाता है ना, तो कॉस्ट जूते की ओवरऑल कॉस्ट इंक्रीज हो जाती है, उसे कहते हैं कॉस्ट प्लस इन्फ्लेशन। इसका मतलब जब इनपुट कॉस्ट इंक्रीज हो जाती है उसको कहते हैं कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। पहला टॉपिक कहता है avoid jail for the drug users, seizure of the small amounts, social justice ministry. Social justice ministry ने कहा है कि भैया हमारा जो narcotic drugs and the psychotropic substance NDPS act है, इसके अंदर कुछ चेंज करने की जरूरत है, एक ह्यूमन अप्रोच यहाँ पे अडेप्ट करने की जरूरत है। ये मामला पूरे का पूरा कहाँ से आता है? अभी जो इतने सारे बॉलीवुड के सेलिब्रिटीज हैं वो फंस गए हैं ड्रग केस में, शाहरुख खान का लोंडा भी फंस गया उसमें, और भी बहुत सारे हैं। इससे पहले भी कई सारे केस आए हैं। अरमान कोहली तो बेचारा पिछले 2 महीने से जेल में पड़ा हुआ है, थोड़ी सी ड्रग्स उसके घर पे मिल गई थी। तो बात यह है, उन्होंने कहा है कि जिसके पास हल्की फुल्की ड्रग्स पाई जाती है जो उनकी प्राइवेट कंजम्पशन के लिए होती है, ठीक, उनको जेल में मत भेजा जाए, उनके ऊपर लीनियंसी बरती जाए, उनको रिहेबिलिटेशन में भेजा जाए, डी एडिक्शन सेंटर में भेजा जाए, क्योंकि वो लोग क्रिमिनल नहीं हैं, वो लोग एक्चुअली विक्टिम हैं, वो ड्रग अब्यूज के चक्कर में फंस गए हैं और जिससे वो बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। तो अगर वो लोग चाहें तो वो वॉलंटरली रिहेबिलिटेशन और डी एडिक्शन सेंटर में जा सकते हैं जो सरकारी होंगे। तो ऐसी कुछ रिकमेंडेशन भेजी है सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री ने, और डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू को भी भेजी है, होम मिनिस्ट्री को भी भेजी है, सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट मिनिस्ट्री को भी भेजी है, ठीक है। उसमें ये सारी की सारी चीज़ें हैं। एनडीपीएस जो एक्ट है उसके तहत सेक्शन जो 27 होता है, अगर किसी के पास हल्का फुल्का ड्रग्स पाई जाती है तो उसको उसके ऊपर बीस हज़ार रुपये का फाइन लगाया जाएगा और एक साल तक की सज़ा उसको हो सकती है, ठीक है। इसके अंदर ये थोड़ी सी गड़बड़ी ये है कि जो इंसान ने पहली बार ड्रग्स यूज़ की है या जो हमेशा से ही करता आया है या कोई एडिक्ट है या पहली बार यूज़ कर रहा है, सभी के लिए एक ही तरह का प्रावधान है, अलग-अलग तरीके के यहाँ पे सजाएं नहीं हैं। इसका मतलब आप पहली बार ड्रग्स यूज़ कर रहे हो या पचासवीं बार कर रहे हो, आप सिर्फ उसको शौक, शौक के लिए यूज़ कर रहे हो या फिर एज अ नशा, आप उसके एडिक्ट हो गए हो, इस एक्ट के तहत कोई भी डिफ्रेंशिएट नहीं किया जाता है, जिसको लेके इसको क्रिटिसाइज किया जाता है, ठीक है। मतलब देखो, जिसने पहली बार चोरी की है और जिसने दस बार मर्डर कर चुका है, अब दोनों के बीच में डिफरेंस तो होना चाहिए ना, लेकिन इसके अंदर वो नहीं है, तो इसलिए थोड़ा सा इसके अंदर चेंज करने की जरूरत है। लेट्स होप कि इसके अंदर कुछ चेंजेस होंगे फ्यूचर में। खैर आगे बढ़ते हैं। सेकंड आर्टिकल कहता है Shah takes stock of the J and K security, seeks more protection for the minorities. ये टॉपिक हम लोग पहले भी कर चुके हैं, किस तरह से जे एंड के के अंदर जो नॉन मुस्लिम्स हैं या फिर नॉन कश्मीराइट्स हैं उनके ऊपर अटैक हो रहे हैं, उसको लेके अभी हमारे जो होम मिनिस्टर हैं शाह जी, वो गए थे जे एंड के में, वहाँ की सिक्योरिटी वगैरह के लेके वहाँ की कुछ सोशल सोसाइटी वगैरह के लोगों से उन्होंने बातचीत किया है और उन्होंने कहा है कि माइनॉरिटी के राइट्स को प्रोटेक्ट करना उनकी जिम्मेदारी है। खैर आगे कहते हैं कि judicial infrastructure and afterthought, ad hoc and the unplanned. ये सीजीआई हमारे जो रमन्ना जी हैं वो कोई उद्घाटन कर रहे थे किसी चीज़ का, वहां पे इन्होंने ये बात बोली है कि भैया अगर आपको जस्टिस डिलीवरी चाहिए तो आपको इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना पड़ेगा। जैसे मान लो अगर कोर्ट ही नहीं होंगे, कोर्ट के अंदर बिल्डिंग, कोर्ट अगर बिल्डिंग ही नहीं होगी, वहां पे कंप्यूटर की सुविधा नहीं होगी, वहां पे पंखे नहीं होंगे, वहां पे टॉयलेट्स नहीं होंगे, तो आप कैसे जस्टिस डिलीवरी करोगे? लोग जस्टिस डिलीवरी के लिए आते हैं कोर्ट के पास और पता चला कि कोर्ट में आके सीलन हो गई है, कोर्ट की छत गिर गई है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है। वो यहाँ पे एक बहुत बड़ी समस्या है। ये मैं मजाक की बात नहीं है, ये सीजे ने खुद अपने मुंह से कहा है। उन्होंने कहा है कि भैया इंफ्रास्ट्रक्चर को आप प्रॉपर तरीके से डेवलप कीजिए, लॉन्ग टर्म डेवलप करने की जरूरत है, एड होक करने की जरूरत नहीं है। देखिए इन्होंने कुछ एग्जांपल्स यहाँ पे दिए हैं, बहुत शॉकिंग है, आपको भी जान के थोड़ा शौक लगेगा यहाँ पे हंड्रेड परसेंट। देखिए कहते हैं कि इंडिया में सोलह परसेंट जो कोर्ट्स हैं हमारे, सोलह परसेंट कोर्ट्स हैं, वहां पे जो है लेडीज के लिए टॉयलेट ही नहीं है। 54% कोर्ट्स के अंदर पीने के पानी की मतलब वाटर प्योरीफायर नहीं है। पांच परसेंट कोर्ट्स के अंदर ही सिर्फ मेडिकल फैसिलिटीज हैं। Are you getting this point? सिर्फ 32% कोर्ट्स रूम में अलग से रिकॉर्डिंग रूम्स हैं। सिर्फ 20% कोर्ट्स में ही कंप्यूटर लगे हुए हैं और जिनके अंदर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग वगैरह की सुविधा है। तो इन चीज़ों से क्या पता लगता है? इनसे यही पता लगता है कि हमारे यहाँ कंट्री में जो जुडिशरी का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसकी हालत बहुत ज़्यादा खराब है। इन्होंने ये भी कहा कि सीजेआई ने, इन्होंने थोड़े समय पहले एक नेशनल जुडिशियल इंफ्रास्ट्रक्चर अथॉरिटी की मांग की थी, ministry of law and justice को प्रपोजल भेजा था, जिसके ऊपर अभी तक कोई भी एक्शन नहीं लिया गया है। जनरली लोग ये मानते हैं कि कोर्ट के, हमारे कंट्री में क्या है ना, लोग बड़े प्राउड से कहते हैं कि आज तक मैं अपनी ज़िंदगी में कभी कोर्ट में नहीं गया, है ना, आज तक मैंने कभी पुलिस स्टेशन का मुंह नहीं देखा। ऐसा बड़े गर्व से लोग कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि, क्योंकि कोर्ट के अंदर जाना या पुलिस स्टेशन के अंदर जाना, चाहे वो किसी भी रीजन की वजह से हो, हमारी कंट्री में अच्छा नहीं माना जाता है, ऐसा उनका कहना है। लेकिन उन्होंने कहा कि ये, ये जो एटीट्यूड है वो गलत है। भैया कोर्ट आपको जस्टिस डिलीवरी करने के लिए होता है, क्योंकि कोर्ट को अवॉइड मत कीजिए, है ना। कोर्ट का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि वहाँ पे हमेशा क्रिमिनल आते हैं, किसी भी तरह का आपको जस्टिस हो आप कोर्ट में जा सकते हो। तो ये भी उन्होंने बड़ी बात यहाँ पे बोली है, जिसको आप कभी कभार अपने आंसर में लिखने के लिए यूज़ कर सकते हो। और ये जो डेटा आपको थोड़ा सा बताया है ये तो आप लिख ही लो अपनी नोटबुक में, क्योंकि ये डेटा आपको काम आता है कभी भी आंसर लिखने के लिए। और ये रेलेवेंट डेटा है, कोई ऐसा बकवास नहीं है, क्योंकि सीजे ने खुद बोला है तो रेलेवेंट डेटा ही है। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे कहते हैं कि talks with centre didn't live up to the hype, deadlock unfortunate NSCM. ये एनएससीएम क्या है? आईएम का मतलब होता है आइजैक मीवा। देखिए नेशनल सोशलिस्टिक, अ, जो, अ, कांग्रेस ऑफ नागालैंड है उसके बारे में ये बात कर रहा है। नागालैंड के अंदर कई सेपरेट ग्रुप्स हैं जो नागालैंड को एक अलग कंट्री बनाने की मांग करते हैं। हालांकि अभी ये कंट्री जब ये शुरू में डेवलप हुए थे ना तो अलग कंट्री की बात करते थे, लेकिन आजकल ये अलग कंट्री की बात नहीं करते हैं। ये कहते हैं कि भैया हमें सेपरेट फ्लैग दे दो और हमारा एक सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन बना दो तो हम खुश हो जाएंगे। लेकिन सरकार कहती है कि भैया देखो हम आपके लिए सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन और फ्लैग नहीं बना सकते हैं यार, ऐसे तो अगर आपको बनाने लगेंगे तो हर कोई डिमांड करने लगेगा। तो ये जो कुछ सेपरेटिस्ट ग्रुप हैं जो नागालैंड के अंदर N S C N I I M, ये सबसे ज़्यादा एक रेबल ग्रुप सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। इसके साथ सरकार अभी वहाँ पे कुछ बातचीत कर रही थी, लेकिन उस बातचीत का कोई प्रॉपर नतीजा यहाँ पे नहीं निकला है। ये डिमांड किस चीज़ की कर रहे हैं? ग्रेटर नागालिम की बात कर रहे हैं। ग्रेटर नागालिम मतलब नागालैंड के अंदर जो नागा लोग रहते हैं, उसके अलावा कुछ नागा लोग आसाम में भी रहते हैं, मणिपुर में भी रहते हैं, मिजोरम में भी रहते हैं। इनका कहना है कि आप सभी उन्हीं एरिया को जोड़ के एक प्रॉपर स्टेट बना दो और हमें ऑटोनॉमी दे दो, हमारा सेपरेट फ्लैग दे दो, कॉन्स्टिट्यूशन दे दो। सरकार ने कहा कि ये सब नहीं कर सकते हम, हमारी भी मजबूरियां हैं और आप लोग भी वायलेंस को छोड़ के प्लीज़ डेमोक्रेटिक प्रोसेस में अंदर आइए। ठीक है जी, चलिए। PM meets vaccine makers, ask them to work together. ये कोई खास न्यूज़ नहीं है, आप इसको कंप्लीटली छोड़ सकते हो कि इंडिया ने रिसेंटली 100 करोड़ कोविड वैक्सीनेशन का मार्क, आ, को पार किया है। पूरी दुनिया में इंडिया की तारीफ हो रही है कि इतने कम समय में इंडिया ने 100 करोड़ लोगों को, भैया आसान नहीं है 100 करोड़ लोगों को, ठीक है, पूरा अमेरिका पूरा यूरोप इतनी पॉपुलेशन है, तो उतने लोगों को वैक्सीनेशन हम लोगों ने दे दिया। किसी किसी को डबल डोज दी है, किसी किसी को सिंगल डोज दिया है, वो बात अलग है, लेकिन इंडिया ने काफ़ी अच्छा यहाँ पे एक रिकॉर्ड बनाया है। तो उसके लेके ही पीएम मोदी ने आ, दूसरे वैक्सीन मेकर्स के साथ बात की थी जो इंडिया में वैक्सीन बना रहे हैं कि भैया आप सभी मिलके काम कीजिए, क्योंकि इंडिया को जल्दी से जल्दी अपना पूरा पूरा वैक्सीनेशन यहाँ पे करने की ज़रूरत है। खैर ठीक है, आज के एडिटोरियल के अगर हम बात करें, ये पूरा एकदम से देखिए चिदम्बरम जी ने लिखा है तो काफ़ी पॉलिटिकल है, आ, तो इसलिए हमारे एग्जाम में इसको बहुत ज़्यादा हम लोग यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि डेफिनेटली इन्होंने एंटी बीजेपी स्टैंड यहाँ पे लिया है। लेकिन ये माइग्रेशन के बारे में बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि इंडिया में, इंडिया में क्या पूरी दुनिया में बहुत समय से ही माइग्रेशन चली आ रही है। इंडिया में time to time Central Asia से, अफगान से, बांग्लादेश से, पाकिस्तान से बंटवारे के समय में बहुत सारे लोग इंडिया में आए, सेटल हो गए। इंडिया से भी बहुत सारे लोग बाहर गए, जैसे यूएसए में गए या मिडल ईस्ट कंट्रीज़ में गए, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूके वगैरह, वहाँ पे जाके लोग सेटल हो गए। तो माइग्रेशन कोई ऐसी बात नहीं है कि माइग्रेशन हमेशा प्रॉब्लम ही क्रिएट करता है। माइग्रेशन बहुत बार अच्छी चीज़ भी होती है, बहुत ज़्यादा ख़राब चीज़ भी होती है। लेकिन इन्होंने कहा है कि रिसेंट जो सरकार है वो माइग्रेशन को लेके स्पेशली कुछ खास कम्युनिटीज़ को लेके, जैसे मुस्लिम्स को लेके, उनका एक अलग नज़रिया यहाँ पे नज़र आता है। चाहे आप कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट की बात करो, चाहे आप लव जिहाद की बात करिए, चाहे आप लिंचिंग की बात करिए, तो मुस्लिम्स को लेके एटीट्यूड यहाँ पे बहुत ज़्यादा चेंज आ गए हैं। चाहे आप एनआरसी की बात कर लीजिए, तो इन्होंने एंटी बीजेपी स्टैंड यहाँ पे लिया है। ठीक है, तो हम लोग इसको एज सच वेटेज नहीं देने वाले हैं। ये क्रिकेट को लेकर न्यूज़ है वो हमारे लिए डेफिनेटली इंपॉर्टेंट नहीं है। ये करवा चौथ को लेकर न्यूज़ है तो ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे बढ़ते हैं, कहते हैं must run status for the renewable energy plants formula set for the timely recovery of the gencos cost. देखिए आजकल की कोल की तो बहुत किल्लत चल रही है ना, तो कोल की किल्लत चलने की वजह से प्रॉब्लम ये हो गई है कि हमारे बहुत सारे थर्मल पावर प्लांट या तो वो बंद पड़े हैं या फिर बंद होने की कगार पर हैं। लेकिन यहाँ पे इनका रेस्क्यू करने के लिए कौन आएगा, जो रीन्यूएबल एनर्जी है, जैसे सोलर है या विंड है। तो इन्होंने कहा है कि जो सोलर और विंड एनर्जी से जो हम लोग इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं उनको मस्ट रन का स्टेटस दे दिया है। मस्ट रन का मतलब ये है कि वो किसी भी कॉस्ट के ऊपर उनको रन करना पड़ेगा और वो बिजली जो प्रोड्यूस करेंगे वो उनको ग्रिड को देंगे, जो हमारा नॉर्मल ग्रिड होता है, जिससे जो कोल वाली कमी है वो थोड़ी सी पूरी यहाँ पे हो सके। ठीक है, इतना ही न्यूज़ है, कोई खास न्यूज़ नहीं है, छोड़ सकते हो। कहता है कि as Paytm heads for the largest domestic IPO, ये IPO क्या है थोड़ा बताऊंगा आपको। More than startups likely to follow suit. देखिए IPO का मतलब होता है इनिशियल पब्लिक ऑफर। क्या होता है? Initial public offer, नाम में ही इसका मतलब छुपा हुआ है। बहुत सारी कंपनीज ने पिछले दिनों IPO इशू किया था, जिनमें से बहुत बड़ा IPO जो है आपका आ, किसका आया था, जो फूड जोमेटो का है ना, जोमेटो का काफ़ी हिट हुआ था। अभी IPO है क्या, मतलब ये आपका कॉन्सेप्ट है जीएस पेपर थ्री से आप इसको कर, कर सकते हो। इनिशियल पब्लिक ऑफर मतलब पब्लिक को जब ऑफर दिया जाता है कि भैया आप भी कंपनी के अंदर शेयर्स खरीद लीजिए, उसे कहते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफर। जो पब्लिक जो पहली बार दिया जाता है, फर्स्ट टाइम दिया जाता है, उसे कहते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफर। और सेकंड थर्ड टाइम जो दिया जाता है उसे कहते हैं एफपीओ, फॉलो अप पब्लिक ऑफर।
Getting this point? जैसे पहले कोई कंपनी प्राइवेट होती है तो प्राइवेट कंपनी में तो डेफिनेटली पब्लिक का शेयर नहीं होता है, लेकिन जब उस कंपनी को और पैसा अरेंज करना है, मान लो उसको और ज़्यादा पैसा चाहिए, उसको करोड़ों रुपया चाहिए क्योंकि अपने बिजनेस को एक्सपेंड करना चाहता है, अब उस पैसे को वो कहाँ से लाएगा? या तो बैंक से लोन लेगा, लेकिन अगर वो बैंक से लोन नहीं लेगा तो पब्लिक से भी पैसा जुगाड़ सकता है। तो ये IPO है ना, ये पब्लिक से पैसा जुगाड़ करने का एक तरीका होता है। तो वो कंपनी क्या करती है, अपने शेयर्स को इशू करती है और जो भी उस शेयर्स को खरीदता है वो कंपनी को पैसा देता है और उस शेयर का मालिक हो जाता है। तो बाद में जब कल फ्यूचर में कंपनी ग्रो करती है तो जिस इंसान ने वो शेयर खरीद रखा है उसको भी प्रॉफिट मिलता है। इसे कहते हैं IPO. तो ये जो पूरी का पूरा प्रोसेस होता है इसे कहते हैं प्राइमरी मार्केट, ठीक है, प्राइमरी मार्केट कहते हैं। और उसके बाद जो सेलिंग एंड परचेजिंग होती है उसे सेकेंडरी मार्केट कहते हैं, मतलब जिसे आप स्टॉक मार्केट भी कह सकते हो, ठीक है। सेलिंग और परचेजिंग जो होती है शेयर्स की वो स्टॉक मार्केट के अंदर होती है और इसको कौन रेगुलेट करता है, सेबी इसको रेगुलेट करता है, ठीक है। तो अभी IPO ने एक अपना, अ, IPO लॉन्च करने वाला है Paytm, और जिसने सोचा है कि कम से कम 20 बिलियन से लेके 22 बिलियन डॉलर का ये, अ, वैल्यूएशन इसकी कंपनी की हो जाएगी। तो डेफिनेटली फ्यूचर में हम, अ, Paytm को और भी ज़्यादा, अ, वेंचर्स में यहाँ पे देखने वाले हैं। चलिए आगे कहता है demand high supply low hit by the chip shortage auto maker slow on the deliveries. देखिए सीधी सी बात है, अ, अब ये ऑटो वगैरह मान लो आपने कोई गाड़ी बनानी है, उसके लिए सिर्फ हार्डवेयर यूज़ थोड़ी होता है, उसके अंदर सॉफ्टवेयर भी तो यूज़ होता है। कम उस गाड़ी के गाड़ी के अंदर बहुत सारे सेंसर्स लगे होते हैं, विंडो में, विंड स्क्रीन में, है ना, मीटर में, दुनिया भर के सेंसर्स लगे होते हैं। और दोस्तों ये सेंसर कैसे काम करते हैं? सेंसर तो सॉफ्टवेयर पे काम करते हैं ना, और सॉफ्टवेयर पे काम करते हैं और चिप्स पे काम करते हैं, जो सिलिकॉन चिप्स होती हैं। जैसे आपके घर पे जो रेफ्रिजरेटर होता है या जो वॉशिंग मशीन होती है उसके अंदर भी तो चिप होती है ना, उसके अंदर आप टाइमर फिक्स कर देते हो और अपने आप बंद हो जाता है। तो ये सब सारी चीज़ें ना सिलिकॉन चिप के ऊपर काम करती हैं, सेमीकंडक्टर्स पे काम करती हैं। और दुनिया में सेमीकंडक्टर की किल्लत इस समय बहुत ज़्यादा चल रही है, जिसका बर्डन आपको मोबाइल इंडस्ट्री में भी देखने को मिल रहा है और ऑटोमोबाइल पे भी। तो ऑटो मेकर्स जो हैं वो चिप की किल्लत होने की वजह से टाइम पे सप्लाई नहीं कर पा रहे हैं। अगर आज आप गाड़ी को बुक करते हो, किसी नई गाड़ी को बुक करते हो, तो कम से कम आपको 9-10 महीने लग जा रहा है गाड़ी डिलीवर होने में। तो ये थोड़ी सी समस्या यहाँ पे चल रही है, ठीक है। और तो कोई खास नहीं था इसमें, यही है। अ, उसके अलावा, अ, अगली जो न्यूज़ हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं वो ये है, Saudi to ensure oil market stability but stresses on the hydrocarbon. Hydrocarbon का मतलब होता है आपका डीजल, पेट्रोल, नेचुरल गैस, वो सब हाइड्रोकार्बन, कोल, कोल भी एक हाइड्रोकार्बन ही होता है। तो Saudi Arabia we very well know कि दुनिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है क्रूड ऑयल का, लेकिन क्लाइमेट चेंज को तो भैया चिंता इसको भी करनी पड़ेगी क्योंकि दुनिया भर का प्रेशर है क्लाइमेट चेंज को लेके। तो सऊदी अरेबिया के सामने बड़ी धर्म संकट है। वो कहता है भैया अगर मैं क्लाइमेट चेंज पे फोकस करूंगा तो मैं तेल कैसे बेचूंगा <laughs> क्योंकि मेरे तो पूरा इकोनॉमी ही तेल से चल रहा है। तो खैर वो पूरे का पूरा मुद्दा अलग से रहेगा हम लोग। तो दुन-, ये कहता है, सऊदी अरेबिया कहता है कि देखिए आप मुझे डिमोनाइज मत कीजिए, मतलब आप मुझे गाली वाली मत दो, 2060 तक मैं भी नेट जीरो पे पहुंच जाऊंगा। नेट जीरो का मतलब ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं। इसका मतलब होता है कि जब आप कोई भी एक्स्ट्रा कार्बन डाइऑक्साइड को एटमॉस्फेयर के अंदर एमिट नहीं करते हो, जितनी एमिट करते हो उतनी ही एब्जॉर्ब करते हो, तो जीरो हो जाता है। यूएसए ने अपना जो टारगेट है वो 2050 रखा हुआ है, यू वेरी वेल नो।
इंडिया ने अभी भी अपना कोई नेट जीरो टारगेट नहीं बताया है। दुनिया भर भर वाले प्रेशर डाल रहे थे सऊदी अरेबिया के ऊपर, तो फाइनली सऊदी अरेबिया ने बोल दिया है कि मैं नेट जीरो ट्वेंटी सिक्सटी में अचीव कर लूँगा, क्योंकि कोप ट्वेंटी सिक्स अभी जो ग्लासगो में होने वाला है उसकी वजह से सब इसको प्रेशराइज कर रहे थे। तो हालांकि सऊदी अरेबिया अभी ने, अब सऊदी अरेबिया ने अभी भी बोला है कि वो तेल को बेचना बंद नहीं करेगा बिल्कुल भी, बल्कि तेल की प्रोडक्शन को बढ़ाएगा। लेकिन अभी तो चालीस साल का समय है, तो उसमें देखते हैं आगे फ्यूचर में क्या होगा। अगली जो दुनियादारी से हम लोग खबर लेकर आए हैं आपके लिए वो ये है कि Pak says no pact with the US on the use of air space for the operation of Afghanistan. देखिए अफगानिस्तान के समस-, के अंदर समस्याएं अभी भी सुलझी नहीं हैं। तालिबान वहाँ पे आ गया है, लेकिन दूसरे टेररिस्ट ग्रुप भी वहाँ पे ग्रो कर रहे हैं, जैसे आपका आईसिस हो गया, अलकायदा हो गया। अब उनके अगेंस्ट में ऑपरेशन करने के लिए क्या चाहिए अमेरिका को? एक एयर बेस चाहिए जहाँ से वो अपने जहाज़ों की उड़ान भर सके और उनके ऊपर अटैक कर सके। तो अफगानिस्तान के सबसे पास में कौन है? पाकिस्तान है, और पाकिस्तान अमेरिका का बहुत पुराना फ्रेंड है, नो डाउट। तो अफगानिस्तान में ऑपरेशन करने के लिए यूएसए ने अभी पाकिस्तान से बातचीत किया था कि भाई आप अपने एयरबेस को यूज़ करने दीजिए, क्योंकि हम लोगों को अफगानिस्तान में ऑपरेशन करना है। लेकिन पाकिस्तान ने उसके लिए फ़िलहाल मना कर दिया है। लेट्स सी फ्यूचर में शायद वो हाँ कर भी देगा, लेकिन फ़िलहाल मना कर दिया है, क्योंकि तालिबान को ये कभी भी नहीं चाहेगा कि अमेरिका पाकिस्तान को यूज़ करे एज अ एयरबेस, क्योंकि अगर, अगर पाकिस्तान ने ऐसा किया तो तालिबान वाले पाकिस्तान के अंदर भी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। तो उनके साथ, उनके साथ डोमेस्टिक प्रॉब्लम भी है और इंटरनेशनल प्रॉब्लम तो है ही, क्योंकि खुद वो तालिबान को सपोर्ट करते हैं, खुद टेररिज्म वहाँ पे हक्कानी ग्रुप है उनको सपोर्ट करते हैं। तो पाकिस्तान के साथ ना चारों तरफ से इस समय समस्या ही हैं। खैर, आप जब सांप को पालोगे तो डेफिनेटली एक दिन सांप आपको ही डंक मारेगा, और तो इस समय वो डंक जो है टेररिज्म वाला सांप पाकिस्तान को डंक मार रहा है। खैर, कहता है Beijing ramps up the testing curves on the Covid cases में दोबारा से कोविड केसेस बढ़ने शुरू हो गए हैं चाइना के अंदर। हालांकि हज़ारों में नहीं आए हैं, सिर्फ बत्तीस केस आए हैं, लेकिन बत्तीस केस आते ही उन्होंने अपनी पूरी सिटी को बंद कर दिया है। लार्ज स्केल टेस्टिंग चल रही है, तो बहुत प्रॉम्प्ट एक्शन ले रहे हैं यहाँ पे, तो इसको कोई खास न्यूज़ हमारे लिए नहीं है। आगे कहता है Erdogan orders removal of the ten ambassadors. ये एर्डोगन कौन है भैया? ये टर्की के प्रेसिडेंट हैं, हार्ड लाइनर हैं, फंडामेंटलिस्ट हैं काफ़ी ज़्यादा। और टर्की के लिए एक समस्या हो रहा है, टर्की को अभी एफ ए टी एफ यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट में रखा गया है पाकिस्तान के साथ। तो दोनों दोस्त मिलकर अभी पत्ते खेलेंगे, क्योंकि दोनों को ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया है। पाकिस्तान और टर्की काफ़ी क्लोज फ्रेंड हैं वैसे तो, ठीक है, इकोनॉमिकल ज़्यादा रिलेशन नहीं है, लेकिन रिलीजियसली काफ़ी ज़्यादा क्लोज हैं दोनों, कट्टर है ना दोनों, इसी वजह से। तो उन्होंने अपने टेन फॉरेन एम्बेसडर्स को उन्होंने उनको बाहर भेजने का फैसला किया है, क्योंकि वहाँ पे कोई फिलैंथ्रोपिस्ट थे टर्की के अंदर जो दो हज़ार सत्रह से ही जेल में बंद पड़े हुए हैं, और उनको क्रिटि और टर्की को इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया था, तो टर्की ने एक्शन लेते हुए उनको बाहर भगाने की यहाँ पे बात कर दी है, जिसके अंदर Sweden, Finland, Denmark, Norway, New Zealand, इनके एम्बेसडर्स को वो बाहर भगा रहा है। ऐसा कुछ यहाँ पे सुनने में आया है। कोई खास न्यूज़ नहीं थी वैसे तो ये, लेकिन स्टिल।
खैर आज और कुछ नहीं है, संडे में आई वाला सेक्शन आता है, कोई खास इंपॉर्टेंट हमारे लिए होता नहीं है। उसके बाद हम जो है स्पोर्ट्स न्यूज़ करते नहीं हैं। तो that is all for the day. अगर आपको एनालिसिस ठीक ठाक लगता हो तो चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर करें। अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हो तो उसका लिंक आपको नीचे नंबर आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे आप हमें मैसेज छोड़ें, हम आपको यहाँ से लिंक भेज देंगे। Telegram का लिंक भी नीचे दिया हुआ है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। That is all for the day. Thank you very much, all the best and जय हिंद।